नमस्कार, स्वागत है आपका news world india में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Good Morning India. पश्चिम बंगाल के नारदा स्टिंग कांड मामले में tmc के चार नेताओं के house arrest के मामले में आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। CBI ने कलकत्ता हाई कोर्ट के उस आदेश को चुनौती दी है जिसमें चारों नेताओं को house arrest में भेज दिया गया था। इन नेताओं में Firhad Hakim, मदन मित्रा, Subrata Mukherjee और Sovan Chatterjee शामिल हैं। सुप्रीम कोर्ट में इस मामले की सुनवाई जस्टिस विनीत सरन और बी आर गवई की अवकाशकालीन बेंच में होगी। दरअसल नारदा घोटाले में गिरफ्तार tmc के चार नेताओं को कुछ शर्तों के साथ अंतरिम जमानत दे दी गई थी, लेकिन ये कहा गया था कि अगले आदेश तक ये चारों नेता अपने अपने घरों में ही नजरबंद रहेंगे। इन चार नेताओं में Firhad Hakim और Subrata Mukherjee ममता बनर्जी की सरकार के मंत्री हैं, जबकि मदन मित्रा विधायक हैं। वहीं Sovan Chatterjee कोलकाता के पूर्व मेयर और पूर्व कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं। फिलहाल नजरबंद बंगाल सरकार के मंत्री Firhad Hakim घर से वर्चुअली तरीके से कामकाज कर रहे हैं। वहीं Sovan Chatterjee भी घर से पर ही नजरबंद हैं। कोर्ट के आदेश के बाद मंत्री Subrata Mukherjee और तृणमूल कांग्रेस के विधायक मदन मित्रा घर नहीं जा पाए हैं क्योंकि वो अस्पताल में भर्ती हैं। केंद्र सरकार के नए कृषि कानूनों के विरोध में किसान पिछले छह महीनों से आंदोलन पर बैठे हैं। अब किसानों ने एक बार फिर आंदोलन तेज करने की कवायद शुरू कर दी है। जानलेवा कोरोना वायरस की दूसरी लहर के बीच किसान संगठनों ने कल यानी 26 मई को दिल्ली में बड़ा विरोध प्रदर्शन करने की तैयारी की है। सरकार ने कोरोना के दौरान किसानों से विरोध प्रदर्शन न करने की अपील की है। सरकार ने कहा है कि किसान सुपर-स्प्रेडर बन सकते हैं। देश में कोरोना से अब तक तीन लाख से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। सबसे ज्यादा मौत कोरोना की दूसरी लहर में हुई है। ऐसे में किसान के विरोध प्रदर्शन के ऐलान ने सरकार के सामने कई चुनौतियां पेश कर दी हैं। पंजाब के किसान बड़ी संख्या में दिल्ली की सीमा के लिए कूच कर रहे हैं। वहीं किसानों के प्रदर्शन के छह महीने यानी कि 26 मई को पूरे हो रहे हैं और इस दिन को काला दिवस के रूप में मनाने के लिए संगठन के आह्वान पर किसान कूच कर रहे हैं। देश में पेट्रोल और डीजल के दामों में 4 मई के बाद आज तेरहवीं बार बढ़ोतरी दर्ज की गई है। राजधानी दिल्ली में पेट्रोल की कीमत 23 पैसे और डीजल की कीमत 25 पैसे बढ़ गई है, जिसके बाद अब दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल की कीमत तिरानवे दशमलव चार चार रुपए और एक लीटर डीजल की कीमत चौरासी दशमलव तीन दो रुपए पहुंच गई है। 4 मई के बाद ईंधन के दाम में ये तेरहवीं बार वृद्धि हो गई है। उससे पहले पश्चिम बंगाल समेत अन्य राज्यों में विधानसभा चुनाव के दौरान अठारह दिनों तक ईंधन के दामों में कोई बदलाव नहीं किया गया था। भारत पेट्रोलियम, इंडियन ऑयल और हिंदुस्तान पेट्रोलियम तेल कंपनियां हर दिन सुबह सभी शहरों में पेट्रोल और डीजल के दामों की जानकारी देती हैं।
स्विट्जरलैंड की ड्रग्स कंपनी रोशे और सिप्ला ने एंटीबॉडी कॉकटेल दवा को लॉन्च कर दिया है। एंटीबॉडी कॉकटेल दवा के बारे में एक चैनल से बात करते हुए मेदांता अस्पताल के फाउंडर डॉक्टर नरेश त्रेहान ने बताया कि एंटीबॉडी कॉकटेल दवा से 70% तक हॉस्पिटलाइजेशन बच जाता है, यानी कि दवा को लेने के वाले 70% लोगों को अस्पताल नहीं जाना पड़ता। डॉक्टर त्रेहान ने बताया कि इस दवा को कुछ मामलों में बच्चों को भी दिया जा सकता है। भारत में एंटीबॉडी कॉकटेल के वितरण का काम सिप्ला करेगी। एंटीबॉडी कॉकटेल अभी देश में चुनिंदा जगहों पर ही मिल सकेगी, जैसे इसे मेदांता अस्पताल से लिया जा सकेगा। दरअसल दो दवाओं का ये मिक्सचर है। ये दो दवाएं कासिरिविमाब और इंदेविमाब, इन दोनों दवाओं का 600-600 एमबी मिलाने पर एंटीबॉडी कॉकटेल दवा तैयार की जाती है। ये दवा दरअसल वायरस को मानवीय कोशिशों में जाने से रोकती है, जिससे वायरस की म्यूटेशन नहीं मिलता। इस तरह से दवा वायरस को रेप्लिकेट करने में सफल होती है। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल टीम ट्विटर के लाडो सराय दफ्तर पहुंची है। बता दें, स्पेशल सेल की टीम टूलकिट मामले की जांच को लेकर ट्विटर के दफ्तर पहुंची है। इतना ही नहीं, गुरुग्राम के ट्विटर के दफ्तर पर भी स्पेशल टीम पहुंचने वाली है, यानी कि एक साथ ट्विटर के दो दफ्तर पर स्पेशल सेल जांच के लिए पहुंची है। इससे पहले दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने टूलकिट मामले में ट्विटर इंडिया के प्रमुख मनीष माहेश्वरी को नोटिस भेजा था। बता दें, दिल्ली पुलिस का कहना है कि वो एक बार शिकायत पर जांच कर रही है, जिसमें ट्विटर से संबंधित पात्रा के ट्वीट को मैनिपुलेटिव फ्लैग करने पर सफाई मांगी गई है। 21 मई को दिल्ली पुलिस ने मनीष माहेश्वरी को एक ईमेल भेजा था, जिसमें कहा गया था कि टूलकिट मामले को लेकर शुरुआती जांच शुरू हो गई है, जो कथित तौर पर कांग्रेस द्वारा रिलीज की गई थी। जांच के दौरान हमें पता चला है आप इस केस से जुड़े फैक्ट से परिचित हैं और इस मामले में आपके पास अहम सूचना भी है, इसीलिए आपसे अनुरोध है कि आप 22 मार्च को सभी जरूरी दस्तावेज के साथ ऑफिस में उपस्थित रहें। Good Morning India में फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए news world india.